इसका 5 नमबर रहते हैं, 5 नमबर में देखें क्या दिया है, इंटर्मिनान्ट ओफ, x प्लस 1, 3, 5, 2, x प्लस 2, 5, 2, 3, x प्लस 4, और एक वर्टू में 0 दिया हुआ है, ठीक है, एन दिया हुआ है यहां पर, तो एक काम करते हैं, हम लोग c1 के प्लेस पर, c1 प्लस, c2 प्लस, c 3 करते हैं, तकि एक ही जैसे टर्म आजाए, जबो x प्लस 9 हो जाएगा, फिर यहां पर, x प्लस 9, x प्लस 9, बाकी सारे लिवन वह से लिखोन, 3, x प्लस 2, 3, 5, 5, x प्लस 4, इक वर्टू में 0, इसको बाहर ले ने, यह अब लिखते हैं, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, x प्लस 9, from c1, c1 से निकाल देते हैं, यहां पर, x प्लस 9, x प्लस 9 यहां से निकाल देते हैं, बाहर, यहां 1, 1, 1, यहां पर देखिया, 3, x प्लस 2, 3, 5, 5, x प्लस 4, इक वर्टू में 0, इसको बात देखते हैं, हम लोग एक काम करते हैं, r1 के प्लेस पर, r1 माइनस r2, और r2 के प्लेस पर, r2 माइनस r3 करते हैं, x प्लस 9, यहां पर देखिया, क्या हो जागा, 0, यहां आ जागा, 1 माइनस x, यहां हो जागा, 0, फिर 0, x माइनस 1, यहां पर हो जागा, 1 माइनस x, फिर यहाँ हो जाएगा आपका 1, 3, x plus 4, इकोटो में दिए चले अब एक्सपेंड कर देते हैं, यहाँ लिखते हैं एक्सपेंडिंग एलोंग, एक्सपेंडिंग एलोंग, c1, c1 को लेके एक्सपेंड करते हैं जाएगा, x plus 9, into में 1 नेंगे, डिटर्मिनाट में क्या बचेगा, यह रोग, यह कोलम हटा देंगे, तरह इन चारों का डिटर्मिनाट वैलू यहाँ बचेगा, तो क्या हो जाएगा, 1 minus x, 0, x minus 1, यहाँ 1 minus x, तेरहें solve करते हैं तो x plus 9 ठीक है और यहां पर into में क्या हो जागा 1 minus x का square minus 0 equal to 0 हो जागा x plus 9 into में 1 minus x का square equal to 0 चलिए अब इसके बात देखते हैं यहां से x plus 9 equal to 0 कर देगे और दूसरा हम लोग 1 minus x का square equal to 0 square को उधर ले जाएंगे root में plus minus भी लगेगा तो plus minus 0 हो जाएगा यह काम करते हैं ना इसको उधर बिदे या x को उधर बिदे इसको इधर लगते हैं तो यह minus plus अब यहां आजाएगा equal to 9 x तो यहां से x का value क्या एगा 1 1 है जीरो चोड़ेंगे घटेंगे ही एगा और यहां पर यहां पर यहां से क्या गया वान वान और माइनस नहीं लागे समझ गए चलिए अब इसका